हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट लेकर आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में आई हैं और आपके काम की चीज़ें, वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं TGT PGT भर्ती को लेकर के। जब से ये भर्ती आई है, इसका विज्ञापन आया है, तब से जो है विवादों में गिर चुकी है। सबसे पहला विवाद तो ये है कि वैकेंसी इसकी कम आई है, पद जो है ऑलरेडी बहुत ज़्यादा रिक्त हैं और सरकार ने भी सत्ताईस हज़ार रिक्त पदों को भरने की बात की थी, जो कि अब जो है यहाँ पर वैकेंसी जो आई है वो सिर्फ और सिर्फ चार हज़ार के आसपास जो है यहाँ पर वैकेंसी है। इसको लेकर के छात्र काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं और इसको लेकर के एक बड़ा आंदोलन करने की तैयारी कर रहे हैं। आज के न्यूज़पेपर में इसको लेकर के अपडेट भी जारी की गई है, देखते हैं क्या है अपडेट। यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पर लिखा है कि TGT PGT में सत्ताईस हज़ार पदों पर भर्ती विज्ञापन की मांग। TGT PGT में पाँच हज़ार से भी कम पदों पर विज्ञापन जारी किए जाने से युवाओं में नाराजगी है। युवा मंच अध्यक्ष अनिल सिंह ने मुख्यमंत्री द्वारा सत्ताईस हज़ार पदों पर चयन प्रक्रिया शुरू करने की घोषणा को याद दिलाकर सत्ताईस हज़ार पदों पर भर्ती की मांग की है। युवा मंच संयोजक राजेश सचान ने कहा कि योगी सरकार ने जिन सभी रिक्त पदों को भरने का ऐलान किया, अब उन पदों को खत्म करने का प्रयास किया जा रहा है। इसके खिलाफ जल्द मीटिंग कर प्रयागराज और लखनऊ में आंदोलन छेड़ा जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो पद आए हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम है, कुछ विषय में भी पद जो है कम है, उसको लेकर के भी छात्र काफ़ी ज़्यादा परेशान है। कहीं ना कहीं जो है इस भर्ती पर अभी मुसीबत है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं। साथ ही साथ ईडब्ल्यूएस वालों को भी यहाँ पर अभी जो है आरक्षण का कोई प्रावधान नहीं दिया गया है नोटिफिकेशन में, उसको लेकर के भी थोड़ा बहुत जो है इसमें विवाद हो रहा है। साथ ही साथ ये देख लीजिए, आज के अपडेट में ये भी आया है कि TGT जीव विज्ञान में कम पद होने से नाराजगी। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक TGT और स्नातक संवर्ग PGT के इकतालीस पदों के लिए भर्ती विज्ञापन जारी किया। तो TGT जीव विज्ञान विषय में कम पद होने से विषय के प्रतियोगी नाराज हो गए। पद बढ़ाने की मांग को लेकर शुक्रवार को चयन बोर्ड का घेराव करने का निर्णय लिया है। जीव विज्ञान संघर्ष मोर्चा के अध्यक्ष जितेंद्र यादव ने बताया कि चयन बोर्ड ने TGT जीव विज्ञान विषय में सिर्फ पचास रिक्त पद घोषित किए हैं, जबकि गणित वर्ग से स्नातक किए छात्र छात्राओं के लिए एक हजार तिहत्तर रिक्त पद घोषित किए गए हैं। तो आज जो है यहाँ पर घेराव करने की यहाँ पर बात की जा रही है और सभी छात्र जो हैं आज माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का जो है घेराव यहाँ पर करेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं, बिल्कुल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छात्र जो है काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं कि विज्ञापन जो आया है ये विज्ञापन जो है इनके जो है साथ नहीं दे रहा है, यानी कि अगर इनका सब्जेक्ट जीव विज्ञान है तो इसमें पद बहुत ज़्यादा कम है और छात्र इतने ज़्यादा हैं यहाँ पर कि 40 पद और 50 पद का कोई मतलब ही नहीं बनता है यहाँ पर। और पद ऑलरेडी खाली हैं, ऐसा नहीं है कि पद खाली नहीं है और मजबूरी में भर्ती हो रही है। आप सरकार ने ऑलरेडी ये बता दिया था कि सत्ताईस हज़ार पद जो है इसमें खाली हैं TGT PGT में, जिसको जल्द से जल्द भरा जाएगा। लेकिन सरकार सिर्फ विज्ञापन निकालती है इकतालीस पदों पर, यानी कि इतने बड़े बेरोजगारों के बीच में इकतालीस पद का कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है। ये चीज़ आप यहाँ देख लीजिए। वहीं आते हैं अपनी अगली अपडेट को लेकर के, तो जो अगली अपडेट है वो है deled 2022 में प्रवेश के लिए मांगे गए आवेदन, इसको लेकर के कल ऑफिशियल नोटिस जारी की गई है पीएनपी की तरफ से, जिसको लेकर के शाम को ही मैंने वीडियो के माध्यम से आपको सूचित किया था। इसमें लिखा है deled 2022 में प्रवेश के लिए मांगे गए आवेदन, सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी की ओर से बृहस्पतिवार को deled प्रशिक्षण 2022 में प्रवेश का कार्यक्रम जारी कर दिया है। अभ्यर्थी 15 जून से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन पंजीकरण की अंतिम तिथि 6 जुलाई निर्धारित की गई है। तो यहाँ पर इन चीज़ों को आप देख सकते हो, हर एक चीज़ यहाँ पर बताया गया है। इसमें मेन चीज़ है, आप ये देख लीजिए, इस बार जो है deled प्रशिक्षण का जो आवेदन शुल्क है उसको बढ़ा दिया गया है। आप सभी लोगों को पता है कि पिछले दो साल से तीन साल जो है deled में छात्रों की रुचि काफ़ी ज़्यादा कम रही है और उम्मीद है कि इस बार भी एडमिशन बहुत कम होंगे। उसका रीज़न यही है कि छात्र काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं और नाराज़ इसलिए हैं क्योंकि कोई भी शिक्षक भर्ती प्राथमिक में आ ही नहीं रही है, तो deled करने से और बीएड करने से कोई मतलब यहाँ पर छात्र कह रहे हैं मन नहीं रहा है। खासतौर पर deled की अगर हम बात करें, क्योंकि बीएड वाले छात्र चलो, चलो उनके लिए TGT pgt और भी भर्तियाँ तो आ रही हैं, लेकिन deled वाले छात्रों के लिए सिर्फ एक सहारा वो है प्राथमिक, और इनकी प्राथमिक शिक्षक भर्ती ही नहीं आ रही है, तो deled करने से कोई मतलब नहीं बनना है। छात्र बार बार, कल से जब ये फॉर्म आया है तब से उसके बाद में छात्र जो है सोशल मीडिया पर ये चीज़ कर रहे हैं, बार बार यही लिख रहे हैं कि अब की बार पाँच हज़ार भी एडमिशन नहीं होने वाले हैं deled कॉलेज में, क्योंकि सरकार सिर्फ और सिर्फ बेवकूफ़ बनाने का काम कर रही है। नेता, विधायक, सांसद के इनके स्कूल होते हैं, ये हर साल बिल्कुल समय से अपना deled निकालते हैं, बीएड निकालते हैं, लेकिन जब शिक्षक भर्ती की बात आती है तो इनके शिक्षक और छात्र अनुपात दोनों बराबर हो जाते हैं, ठीक है। तो इसके तरीके से बीएड बीटीसी करने से कोई मतलब नहीं है और सरकार से लोग आग्रह कर रहे हैं कि जब तक भर्ती नहीं निकाल रहे हैं तब तक आप बीएड और बीटीसी कोर्स को बंद किया जाए और उनके कॉलेजों में ताला लगा दिया जाए, क्योंकि जो है रुपया कमाने का बहुत ही बड़ा जो है बिजनेस बना लिए हैं लोग। हर बार बीएड और बीटीसी करवाते हैं लेकिन भर्ती के नाम पर ये कुछ नहीं देते हैं, ठीक है। वहीं पर देखते हैं यहाँ पर एक बड़ी अपडेट आई है कि deled प्रशिक्षण का आवेदन शुल्क जो है बढ़ गया है। शिक्षक बनने के लिए deled प्रशिक्षण 2022 का आवेदन शुल्क बढ़ गया है। सामान्य व ओबीसी वर्ग के अभ्यर्थियों को अब छह सौ रुपये, एस सी एस टी को चार सौ रुपये भुगतान करना होगा। सामान्य व ओबीसी के आवेदन शुल्क में दो सौ रुपये व एस सी एस टी के लिए सौ रुपये की बढ़ोतरी की गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पर बढ़ोतरी कर दी गई है। दिव्यांग अभ्यर्थियों से पहली बार आवेदन शुल्क सौ रुपये लिए जाएंगे, यानी कि इससे पहले जो हमारे दिव्यांग भाई बहन थे उन लोगों को एक भी पैसे नहीं देने होते थे, लेकिन इस बार सौ रुपये दिए जाएंगे। deled प्रशिक्षण के लिए ऑनलाइन आवेदन के लिए जाएंगे। पहली बार आर्थिक रूप से कमजोर यानी ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थियों को प्रवेश में आरक्षण मिलेगा। कुल दो लाख बयालीस हज़ार दो सौ सीटों के लिए आवेदकों को एक जिले या गृह जिले के लिए एक ही आवेदन करना होगा, जो राजकीय निजी प्रशिक्षण संस्थानों के लिए मान्य होगा। इन सीटों सीटों पर आवेदकों का चयन मेरिट के आधार पर होगा। आवेदक को स्नातक परीक्षा 50 प्रतिशत अंकों के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को न्यूनतम अंकों में पाँच प्रतिशत की छूट मिलेगी। वहीं प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की ओर से संचालित तीन वर्षीय डिप्लोमा धारी इंटरमीडिएट के समकक्ष माने जाएंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आ गई हैं। हालांकि दो लाख इकतालीस हज़ार पर यहाँ पर जो है फॉर्म आया है, दो लाख इकतालीस हज़ार सीटें हैं, लेकिन उम्मीद यही है कि ये सीटें भरेंगी नहीं, क्योंकि छात्र काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं और अब वो deled और बीएड करने के मूड में बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं। हालांकि बीएड में तो साढ़े छः लाख फॉर्म पड़े हैं, लेकिन deled में फॉर्म नहीं पड़ेंगे क्योंकि इसमें एंट्रेंस होता नहीं है, मेरिट के आधार पर होता है। पिछली बार भी एक लाख भी जो यहाँ पर फॉर्म नहीं, सॉरी फॉर्म तो भरे गए थे, लेकिन एडमिशन एक लाख छात्रों ने भी नहीं करवाया था। तकरीबन यहाँ पर पचपन से छप्पन परसेंट सीटें जो हैं वो रिक्त रह गई थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर फीस के बारे में भी बताया गया है। यहाँ पर यह कहा गया कि जो डायट होते हैं सरकारी कॉलेज जिसको आप बोलते हो उसकी दस हज़ार दो सौ रुपये फीस है, वहीं पर प्राइवेट कॉलेज की इकतालीस हज़ार रुपये फीस है। ये चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए अब आते हैं अगली अपडेट की तरफ। अगली अपडेट है ntpc को लेकर के। आपको पता है कि नौ मई दस मई को ntpc cbt 2 की परीक्षा हुई थी और उसको लेकर के रिजल्ट जो है जारी कर दिया गया है। हालांकि इसका रिजल्ट जो है दो दिन पहले से ही आ रहा है, लेकिन प्रयागराज का कल जो है रिजल्ट आया है। साथ ही साथ कटाव भी घोषित कर दी गई है और कटाव भी एक हिसाब से कम ही आई है। जैसा कि आप सभी लोगों ने आप सभी लोगों को पता है कि लेवल वन में कटाव जो है काफ़ी ज़्यादा गई थी, छात्र काफ़ी ज़्यादा नाराज़ थे। वहीं पर अगर हम cbt 2 की बात करते हैं, cbt 2 में कटाव जो है कम गई है। एक सौ बीस के पूर्णांक में सतहत्तर नंबर जनरल की गई है, एससी की इकसठ गई है, एसटी की साठ गई है, ओबीसी की उनहत्तर गई है और ईडब्ल्यूएस की सड़सठ नंबर कटाव गई है। तो कहीं ना कहीं कटाव जो है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ बीस नंबर का पेपर था, सौ नंबर का पेपर यहाँ पर नहीं था। ये चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं और ठीक ठाक कटाव गई है, पढ़ने वाले बच्चों के लिए अच्छी बात है। बाकी आपको प्रयागराज का अगर हम बता दें तो पंद्रह, सोलह और सत्रह जून को जो है प्रयागराज में जो है cbt 2 का जो बचे हुए लेवल दो, लेवल तीन और लेवल पाँच हैं, उन छात्रों का जो है पेपर यहाँ पर होने वाला। थोड़ा सा इसको पढ़ लेते हैं। इसमें लिखा है कि पिछले माह नौ और दस मई को हुई rrb ntpc लेवल छः की परीक्षा प्रयागराज समेत आठ शहरों में हुई थी। फिलहाल माह भर में ही इस परीक्षा का रिजल्ट आरआरबी ने जारी कर दिया है। बता दें कि आरआरबी cbt 1 का रिजल्ट तीस मार्च को जारी हुआ था। इसमें दस हज़ार तीन सौ बाईस अभ्यर्थी सफल हुए घोषित हुए थे। वहीं दूसरी ओर आरआरबी प्रयागराज के अधीन असिस्टेंट स्टेशन मास्टर के कुल तीन सौ साठ पद हैं। पदों के सापेक्ष आठ गुना यूनिक नंबर वाले अभ्यर्थियों को चयनित किया गया है। आरआरबी प्रयागराज की आधिकारिक वेबसाइट पर शॉर्टलिस्ट हुए सभी परीक्षार्थियों का रोल नंबर जारी कर दिया गया है। चेयरमैन आर ए जमाली ने बताया कि अभ्यर्थी वेबसाइट से अपना रिजल्ट देख सकते हैं। इसके अलावा सभी वर्ग के कटाफ भी जारी किया गया है। साइको टेस्ट के लिए खाली पदों के सापेक्ष आठ गुना यूनिक रोल नंबर वाले परीक्षार्थी चुने गए हैं। वेबसाइट पर कटाफ भी अपलोड कर दिया गया है। उन्होंने बताया कि ntpc के लेवल दो, तीन व पाँच की परीक्षा पंद्रह से सत्रह जून तक संपन्न की जाएगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं एक बड़ी अपडेट आ चुकी है। कटाफ भी ठीक ठाक लेवल की गई है, कम गई है, ज़्यादा गई नहीं है कटाफ। तो बाकी लोगों का अब साइको होगा। बाकी जिन भी छात्रों का पंद्रह, सोलह, सत्रह को टेस्ट है, यानी कि एग्जाम है, उन सभी को जो है ऑल द बेस्ट. ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।